हेलो एवरीवन, मैं हूँ शमा और आप देख रहे हो मेरा channel SimpleBeautyAndLifestyle In Hindi. तो आज के वीडियो में गाइस कुछ किचन टिप्स शेयर कर रही हूँ। आई होप कि इसमें से कोई भी एक टिप आपके काम के होंगे, आपको पसंद आएंगे। अगर पसंद आते हैं तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन करिएगा कि आपको कौन सी हैक, कौन सी टिप ज़्यादा पसंद आई है। तो सबसे पहली जो मेरी टिप है वो ये है कि जल्दी जल्दी अगर हम बर्तन वॉश करते हैं और एक के ऊपर एक इस तरह से ग्लास को रख देते हैं, कभी-कभी कटोरे भी रख देते हैं तो वो भी फंस जाते हैं। तो आपस में जब फंसे हुए बर्तन है ना, उनको निकालने का बहुत ही ईजी एक तरीका है। तो इस तरह से जहाँ से बर्तन फंसे हैं वहाँ से आप कुकिंग ऑयल लगा दीजिए इस तरह से फिंगर की हेल्प से, और पूरे राउंड में इस तरह से लगा के चार पाँच मिनट इसको छोड़ दीजिएगा। उसके बाद से जब चार पाँच मिनट हो जाएंगे तो फिर इस तरह से उसको एक दूसरे को ऊपर से नीचे पकड़ के इस तरह से मूव करना है हल्का हल्का। जब ये मूव करेंगे ना तो ऑयल की वजह से ये वहाँ से खिसकने लगेगा और अपने आप एक दूसरे की पकड़ छोड़ देगा। ये देखिए यहाँ से फंसा हुआ था और बिल्कुल देखिए यहाँ पे निशान पड़ गया है। तो इस तरह से आप भी कोई भी फंसा हुआ बर्तन को कुकिंग ऑयल की हेल्प से बहुत ही ईजीली निकाल सकते हैं। चलते हैं नेक्स्ट हैक की तरफ। तो यहाँ पे मैंने किचन का एक छोटा सा डब्बा ले रखा है। एक्चुअली में ये किचन का नहीं है, मेडिसिन का था, तो मैंने इसको क्लीन करके किचन में रखा था। अभी मैं फिर से बाहर लेकर आई हूँ। तो इस तरह का कोई भी प्लास्टिक का डब्बा यूज़ कर सकते हैं आप। और इसमें बीचों बीच में हम जो डब्बे के ऊपर हाँ वो है ना कैप, उस पर हम एक मार्क कर देंगे। तो बीचों बीच में मार्क किया है और थोड़ा सा कोई भी टूल जो है ना गरम करके उस मार्क को आप इस तरह से होल बना लीजिए। बहुत बड़ा होल नहीं रखना है, छोटा रखना है। आगे आपको आइडिया हो जाएगा कि कितना बड़ा होल आपको चाहिए होगा। और जो जला वाला पार्ट है उसको मैंने चाकू से क्लीन करके हटा दिया है और ये कैंची की हेल्प से इसको थोड़ा सा राउंड में शेप दे दीजिए ताकि ये बिल्कुल सर्कल में हो जाए। तो बहुत आराम से ये कैंची से हो जाएगा। ये देखिए, तो ये इस तरह से होल करने के बाद हमें एक शार्पनर लेना है। ये बच्चों के जो पेंसिल बॉक्स में आप रखते हो वही शार्पनर है, इसको ले लेंगे। और एक फेविक्विक लिया है मैंने, ये पाँच रुपये वाली आती है जो वो ले ली है। ये सुपर ग्लू होता है, तो फटाफट इंस्टेंट चिपकाना हो तो इसका यूज़ कीजिए, अदरवाइज़ फेविकोल हो तो वो भी ले सकते हो। तो यहाँ पे शार्पनर के जो राउंड में ना, जहाँ से पेंसिल शार्प की जाती है वहाँ से राउंड में इस ग्लू को हल्का हल्का इस तरह से लगा देना है। ये देखिए ऐसे लगा देंगे। और लगाने के बाद ये जो होल बना रखा है उसमें एकदम एग्जैक्ट लगा के एकदम देखिए होल से होल को मिला करके ऐसे इस पर थोड़ा देर के लिए पकड़े रहेंगे ताकि ये थोड़ा सा स्टडी हो जाए, चिपक जाए। ऐसे चिपका लेना है। फिर इसको ऊपर से भी थोड़ा सा ग्लू लगा के मैं इसको सेट कर दूँगी। हल्का सा ग्लू और लगा दीजिए साइड में और इसको चिपकने के लिए थोड़ी देर छोड़ दीजिए।
तो पाँच छः मिनट हो चुके हैं, अभी ये बॉक्स को मैं बंद कर दे रही हूँ। ये देखिए, और अगर बच्चों को आप ये बना के देंगे ना तो उनके अंदर भी ये क्वालिटी आएगी कि क्लीन करना है, क्लीन रखना है घर को, डेस्क अपना क्लीन रखेंगे। तो इस तरह से एक बॉक्स बना के देंगे ना तो ये देखिए पेंसिल डाला और शार्प किया मैंने। तो इस तरह से बच्चे दिन भर पेंसिल को शार्प करते रहते हैं। अब तो लॉकडाउन का समय है तो घर पे ही बच्चे होते हैं, तो आ, कलर्स भी अपने शार्प करते रहते हैं। तो इधर उधर जो फैलता है ना, ये डस्ट एक जगह रहेगा, ये गार्बेज। और इस तरह से एक बॉक्स बना के अगर उनको आप दे दोगे ना, बहुत इजी है बनाना, दो मिनट में बन के रेडी हो जाएगा। उसको बना के देंगे तो उनके अंदर भी ये होगा कि क्लीन कैसे रखना है अपना डेस्क, अपना बैग, अपना बॉक्स, और बिल्कुल ये क्लीन रहेगा इस तरह से। और एक साथ जब इकट्ठा हो जाए तो उसको आप डस्टबिन में डाल दीजिए। अक्सर क्या होता है कि हम मार्केट से जब चीज़ें ले आते हैं तो इस तरह के पैकेट्स में आते हैं, मॉल वगैरह में तो इसी तरह का पैकेट्स आता है। तो इस पैकेट में जब हम इसको ट्रांसफ़र करते हैं अपने कंटेनर में तो थोड़ा-थोड़ा दालें बच जाती हैं या थोड़ा-थोड़ा इसी तरह पैकेट्स में रख लेते हैं। तो उनके लिए एक अच्छा आइडिया है कि आप इनको किस तरह से स्टोर करके रख सकते हैं। तो इसके लिए क्या करना है, एक इस तरह की बॉटल ले लीजिए। ये मैंने पेप-, हाँ, पेप्सी जो आती है कोल्ड ड्रिंक, उसकी बॉटल ली है। तो कोई भी कोल्ड ड्रिंक की इस तरह से बॉटल ले लीजिए और यहाँ से उसको बीच से हम कैंची से कट कर लेंगे। तो ऐसे कट कर लीजिए और ऊपर वाला पार्ट जो है हम इसको यूज़ करेंगे। कट करने के बाद इसको आप वॉश कर लीजिए, क्योंकि ओपन हो जाएगा तो इजी हो जाएगा वॉश करना। तो ऐसे वॉश कर लीजिए और इसको सुखा लेंगे। तो ये कट किया, वॉश किया और फिर मैंने इसको ड्राई भी कर लिया। ड्राई करने के बाद अब हम इसका यूज़ करेंगे अपने जो हमारे पास ग्रॉसरीज पैकेट्स में बच जाती हैं उनके लिए हम यूज़ कर सकते हैं इसको। तो इस तरह से पैकेट को फोल्ड कीजिए और इसमें ये बॉटल का नेक को बिठा लिया ऐसे, और इस तरह से अंदर करने के बाद ऊपर से हम पैकेट को फैला देंगे। ये देखिए ऐसे फैला दिया। इस तरह से फैला के आप चाहो तो यहाँ पे आप इसको रबर लगा सकते हैं या फिर टेप कर सकते हैं। तो रबर और टेप दोनों भी आप कर सकते हैं या किसी चीज़ से आप टाइप भी कर सकते हैं इसको। तो मैंने यहाँ पे लिया है सेलो टेप और इसको इस तरह से राउंड राउंड करके इस पैकेट को हम फिक्स कर देंगे जो एक्स्ट्रा पैकेट हमारी है। तो दो तीन राउंड घुमा के इसको काट दीजिए और ये फिक्स हो गया। ये देखिए अब इसका कैप जो है इसको बंद करके रखिए। अब ज़्यादा क्वांटिटी में है या कम क्वांटिटी में है, आप इसी तरह से एक बॉटल लगा करके इसका यूज़ कर सकते हैं। आप देखिए इसको निकालना कितना आसान है। ये देखिए अगर आपको कंटेनर में जो है दाल ख़त्म हो गई है, चीनी ख़त्म हो गई है, तो उसमें से ट्रांसफ़र करने में भी इस पैकेट से बहुत इजी हो जाएगा अगर आप ये बॉटल लगाते हैं तो। ये देखिए मैंने निकाल के दिखाई, ये देखिए बहुत आराम से निकल रहा है, गिर रहा है उसमें से। तो ये आप कर सकते हैं और बॉटल का भी यूज़ हो जाएगा और आपको इजी हो जाएगा इसको रखना। और जिस भी जगह स्टोर करते हैं इस तरह आप पैकेट पैकेट स्टोर भी कर सकते हैं।
अक्सर क्या होता है कि हम कई डिशेस में टमाटर को पील करके डालते हैं तो कभी-कभी ये होता है कि हम टमाटर को भूनते हैं या फिर टमाटर को हम ब्लांच करते हैं पानी गर्म करके। तो एक तरीका छोटा सा बता रही हूँ इसकी स्किन को उतारने का, आई होप कि आपको अच्छा लगेगा। तो एक स्पून ले लीजिए या फिर जो बटर वाला नाइफ़ आता है वो ले लीजिए जिसमें धार नहीं होती है, और इस तरह से ऊपर से नीचे तक हम स्पून से या नाइफ़ से इसको ऐसे ही ऊपर से नीचे तक मूव करेंगे। ये देखिए ऊपर से नीचे तक ऐसे ही चलाना है और ये पूरे टमाटर में ऐसे चलाना है ऊपर से नीचे। बस ऐसे चला दिया, स्किन के ऊपर चला रही हूँ मैं। अब चलाने के बाद ये इसकी स्किन लूज़ हो जाएगी। अब यहाँ से देखिए स्किन आप छुओगे ना तो पता चलेगा कि स्किन यहाँ से लूज़ हो गई है। फिर आप हल्का सा नेल से ऐसे टच करेंगे ना तो इसकी स्किन जो है अपने आप बाहर आने लगेगी। बस आपको इसको पील करना है, जिस तरह से आप बनाना पील करते हैं ना वैसे पील करना है इसको। तो ये देखिए मैं करके दिखा रही हूँ। और जहाँ जहाँ आपने ऊपर से नीचे तक स्पून या नाइफ़ नहीं लगाया ना वहाँ से वो नहीं निकलेगा। तो एक बराबर आप लगाओगे ना तो बहुत अच्छे से ये निकल आएगा इस तरह से। ये देखिए मैं पूरा करके दिखाती हूँ आपको। तो अगर आपको टमाटर की स्किन निकालनी है कर सकते हैं। अब यहाँ पे एक तरीका बता रही हूँ कि किस तरह से सब्जियों को और फलों को आप क्लीन कर सकते हैं उनको वायरस से बचाने के लिए। आजकल मार्केट में मिल रहा है, लेकिन अगर आप रोज़ रोज़ उसको नहीं लेना चाहते हैं, महंगा पड़ रहा है, तो आप घर पे ही इसको किस तरह से क्लीन कर सकते हैं उसके लिए एक छोटी सी टिप है। तो यहाँ पे मैंने लिया वाइट विनेगर और एक बड़ी फाइल मिल जाती है पचास रुपये की। ये अक्सर हम लोग चाइनीज़ फूड में डालते हैं या क्लीनिंग, बहुत अच्छा क्लीनर होता है, ये क्लीनिंग के काम आता है, तो उसमें हम यूज़ करते हैं। तो वाइट विनेगर ले लीजिए, सफ़ेद सिरका, पानी में इसको तीन चार चम्मच ऐसे ही डाल लीजिए। थोड़ा सा हम डालेंगे इसमें खाने वाला सोडा, तो ऐसे खाने वाला सोडा थोड़ा सा यूज़ कर लीजिए। ये देखिए एक चम्मच उसी में थोड़ा सा ये रिएक्ट करेगा आपस में मिलके विनेगर के साथ। मैंने यहाँ पे खाने वाला सोडा डाल दिया। अब थोड़ा सा हाफ चम्मच करीब हम नमक डाल देंगे, जो डेली हम वाइट सॉल्ट यूज़ करते हैं उसको हम डालेंगे इसमें। तो ये डाल दे रही हूँ मैं खाने वाला नमक और इसको हम मिक्स कर देंगे आपस में। अब इसमें आप जो भी सब्जियाँ मार्केट से लाते हैं ना उसको आप इसमें डाल सकते हैं। अब इस जो लिक्विड को कहीं पे भी आप पहले स्टोर कर लीजिए, उसके बाद से फिर से बाउल में कोई पानी ले लीजिए। पानी लेने के बाद ये जो लिक्विड हमने बनाया है ना उसका करीबन दो बड़ा चम्मच आप इसमें ऐड कर लीजिए। उस हिसाब से ऐड करिए जितना आपने पानी लिया है, दो तीन चम्मच इसमें मिला लीजिए सादे पानी में और इसको मिक्स कर लीजिए। ये अपना फ्रूट एंड वेजी क्लीनर बन के रेडी हो गया है। आप, आप जो भी बाज़ार से सब्जियां लाते हैं, फल लाते हैं, मन नहीं होता है उनको ऐसे ही वॉश करके आ, खाने के लिए, तो आप इस तरह से बना सकते हैं इसको क्लीनर और इसको क्लीन कर सकते हैं।
अक्सर क्या होता है कि कभी-कभी अचानक से किचन में वॉश करते करते बर्तन टूट जाते हैं, इस तरह के जो ग्लास के बर्तन होते हैं, और फिर उनके छोटे-छोटे पीसेस जो है ना रह जाते हैं। तो झाड़ू से झाड़ने पर भी कभी-कभी वो पीसेस नहीं हटते। तो एक छोटी सी टिप है आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि हो सकता है आपके काम आए। तो यहाँ पे अगर बर्तन कभी भी टूटते हैं और उनके छोटे-छोटे पीसेस आपको डाउट है कि पैर में चुभ सकते हैं, पड़े होंगे, तो उनको क्लीन करने का तरीका ये है कि ये ले लीजिए आप सेलो टेप, एक बड़ा पीस कट करेंगे यहाँ पे। ये देखिए, ये सेलो टेप मैंने निकाल दिया है और इसको हम ऐसे उल्टे साइड में जहाँ से इसका नॉन स्टिकी पार्ट, पार्ट है ना, उसको हम हाथों पे वहाँ से लपेट लेंगे। तो स्टिक वाला ग्लू वाला पार्ट ऊपर है और नॉन, नॉन स्टिक वाला पार्ट नीचे चला गया। और इस तरह से करने के बाद इसको हम यहाँ पे फिक्स कर लेंगे लाके। ये देखिए, एक दूसरे में ऊपर आके ये चिपक जाएगा। ये हाथ में फोर फिंगर में मैंने कर लिया है। अब जैसे कि यहाँ पे आपको डाउट है कि यहाँ पे छोटे-छोटे पा-, पार्ट्स जो हैं ग्लास के टूट के पड़े होंगे, इनको हल्का-हल्का आप इस तरह से डैप करेंगे तो सारे जितने भी शीशे हैं वो आकर के इसमें चिपक जाएंगे। अब मैं यहाँ पे शीशा तो मेरे पास अभी नहीं है, तो मैं थोड़े से चावल आपको डाल के दिखाती हूँ। सूखे चावल हैं और इस तरह से उनको डैप डैप करके आपको इस तरह से हटाना है। तो ये डैप किया और ये देखिए सारे चावल जो है इसमें चिपक गए। इसी तरह से अगर शीशा टूटता है तो आप इनको इस तरह से क्लीन करने के लिए सेलो टेप का यूज़ कर सकते हैं। लास्ट जो मेरी टिप है, आई होप आपको बहुत पसंद आएगी, क्योंकि मेरे ख्याल से ये बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है सभी के लिए। तो यहाँ पे टाइल्स है और टाइल्स को, किचन की टाइल्स को क्लीन करने का मैं तरीका बता रही हूँ, लेकिन ये डिफरेंट टाइल्स है। अक्सर क्या होता है कि टाइल्स हम दो तरह की लगाते हैं, एक तो प्लेन सरफेस की होती है जिसको इजी हम क्लीन कर लेते हैं, लेकिन जिस टाइल्स में ना इस तरह की डिज़ाइन बनी होती है, इस तरह का टेक्सचर होता है ना ऊपर नीचे उभार वाला, उसको क्लीन करने में थोड़ा मुश्किल आता है क्योंकि बराबर हाथ पड़ता है और वो ऊपर नीचे होता है। तो उसको क्लीन करने के लिए यहाँ पे ले रही हूँ मैं ये हार्पिक क्लीनर। तो ये हमारे पास दो है, एक टॉयलेट के लिए अलग होता है और एक मैं किचन के लिए, क्योंकि मेरे किचन में इस तरह की टाइल्स लगी है तो इसीलिए एक बॉटल मैं अलग रखती हूँ। तो इस तरह से हार्पिक ले लीजिए और इस पर ब्रश पे इस तरह से ले लें आप थोड़ा सा, या किसी चीज़ में निकाल लें। और उसके बाद से जितना भी आपका ये टेक्सचर वाला एरिया है उसमें हम जैसे ये है, इसके अंदर जाके मसाले और तेल बैठ जाते हैं, तो ये काफ़ी मुश्किल होता है क्लीन करना। तो इनके ऊपर हम ब्रश इस तरह से चला देंगे। और इसी तरह अगर आपकी प्लेन, अ, टाइल्स है, प्लेन डिज़ाइन वाली है, एकदम प्लेन सरफेस वाली, उस पर भी आप यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये तरीका करने के बाद ना बिल्कुल, अ, एक चमक सी आ जाती है टाइल्स में और टाइल्स क्लीन भी रहती है काफ़ी दिन तक। तो इस तरह से ब्रश को ले करके और थोड़ा-थोड़ा मैंने हार्पिक को इस तरह से पूरी जितनी भी डिज़ाइंस बनी है ना उसमें मैंने इस तरह से इसको लगा दिया है। ये देखिए इस तरह से लगा लेना है और लगाने के बाद हम इसको करीब पाँच छः मिनट छोड़ देंगे। अब ये चार पाँच मिनट हो गए हैं। अब इसमें हम क्लीन करेंगे इसको। तो क्लीन करने के लिए मैंने एक स्क्रबर ले लिया है। स्क्रबर को थोड़ा सा पानी में डाल के निचोड़ लेना है, थोड़ा सूखा कर लेना है और एक बार ऐसे ही इस पर, इस पूरे टाइल्स पे हम इसको चलाएंगे ताकि जो भी डिज़ाइंस में लिक्विड है वो निकल आएगा इससे। और निकालने के बाद अच्छे से हम इसको क्लीन कर लेंगे। ये देखिए पूरी टाइल्स में इस तरह से जहाँ पे भी डिज़ाइंस बनी है उसको हम क्लीन कर लेंगे। और क्लीन करने के बाद ये देखिए सारा जितना भी ऑयल था ना ये बाहर आ गया है। और अब हम इसको पानी से पहले डालेंगे क्योंकि हमने हार्पिक डाला था तो डायरेक्ट हाथ लगा के नहीं करना है। पहले पानी से हमें इस तरह से निकाल लेना है, उसके बाद से हम हाथ लगा करके इसको क्लीन कर लेंगे। तो एक बारी मैं क्लीन करके आपको अभी हम मैं दिखाती हूँ कितना क्लीन हुआ है और कितनी शाइन आ गई है। तो यहाँ आप देख सकते हो कि पूरी तरह से ये क्लीन हो गया है और इसमें पूरा मसाले, पूरा तेल के जितने भी इसमें स्टेन थे सब रिमूव हो गए हैं। तो इस तरह से आप जो टेक्सचर वाली टाइल्स है उसको क्लीन कर सकते हैं। तो गाइज़ आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो थोड़ी भी हेल्पफुल लगती है, अच्छी लगती है तो please like, subscribe, share and comment ज़रूर करिएगा।